स्वागत हैं आई आज मैं बनाने जा रही हूं केरी पड़ना यह केरी लीए मैंने चार इसको अपन छीलते हैं इसका हम छील के इसका पज निकाल देंगे इस कर दिया है गुटली बाहर निकाल दी अब इसको बोयल करेंगे केरी बॉयल करने के लिए नगेस होन करते है कि जिए आख करने के लिए हमने इसमें पानी डाला केरी जिए does साथ इसके काली मिल्ची डाल देंगे यह 2 इंचमन अध्रक्ट पिस लिया है इसको कट करके इसके साथ ही बोयल कर देंगे इसके साथ ही बोयल कर देता है छोटे-छोटे फीसे इसकर लेंगे अब एक सीटी ले लेगे कैरी पना में डालने के लिए हमने यह सामगरी तेयार किये इसके लिए जीरा, काला नमक, नमक और इलाइची, 100 पीश्वी इसको मैंने 2 वंटे पहले भिगो दी थी, पुदिना और चीनी इसको अब अपन इसको ऐसे करके चेक करते हैं, यह अच्छी से बॉयल हो गई है, चमस जा रहा है असानी से, अब ठंडा होने के लिए इसको थोड़ी देर छोड़ देते हैं, जूस के लिए अपना त्यार हो गया है, बॉयल किया हुआ, इसको अपन ग्राइड कर लेते हैं सरवत यह जूस तैयर हो गया अपना इसमें अपन थोड़ा छान लेगे चलनी से छान लेगे ताकि इस केरी के लच्छे है जो नी रहे अब आप हम तक तक इसके मसाला तयार कर लेते हैं इसका जूस का इसमें पोदीना सौफ इलाइची पाउडर काला नमक यह नमक सादा और सुगर इसमें थोड़ा पानी आट कर लें इसको ग्रांट कर लेते हैं यह अपना तयार हो गया तर लेते हैं अपन्छ कि अलिए और आप पीस हुआ जीरा इसमें आल देंगे अब सारी सामगरीव मिक्स रोन के बाद्टा मिटा जूस अपना तयार हैं कैरीपणना अपना जूश है यह गर्मी के सिजन का भूक लाजबा सर्बत हैं गर्मे इसको बनाने से बहुत फायदे हैं इसके हैं यह हमारा गर्मी में इसको जब मन साथ किया हुआ पी सकते हैं और ف्रीज में कि आप सब्ते भर के लिए आराम से रख सकते हैं को हमारे केरी परने की रेसिपी कैसी लगी आप भी घर पर बना के इसका वीडियो को आई करो